ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाए जिस दिन सनिवार को अपने सफाई वार्ड नंबर 14 में अपना सफाई कारी कर रहा था तबी जाज टाउन निवासी आनन स्रिवास्तो जोकी BJP जिला उपाध्यच के पत्पर है जिसने दबंगई दिखाते हुए सफाई करमचारी को पीटा वज्जात शूचक सब्दों का प् हेला वालमीक यूद बिग्रेड नगर निगम करमचारी यूनियन के साथ मिलकर जिलादिकारी महोदय को ग्यापन सौपा वपीडित करमचारी की समस्या से उगत कराया प्राइम निज्ट 24 के लिए सलंतिवारी की टिपोर्ट अगरे बाद सुपर वाजर को भी मारा गया उसके बाद मैं इस्पेक्टर पास करा था इसके बाद मुझको भी एक चप्पल मारा और गाड़ी पास कळा होके पिस्तॉल से कह रहा था कि मैं तुम्हें बंदूग समार दूँगा आप चाहते हैं कि आने वाले भविस्त में मेरा कोई अगर वहां तो कोई मुझे मारता है तो इसके जिम्मेदार वो हो और आगे वाले भविस्त में करमचारियों को साथ ऐसा ना हो इसलिए यह कदम उठाया गया है किस विक्ति ने आपके साथ बतसलूकी की उनका फूरा नाम बताई है उनका नाम अनन सिनवास्तों कहां रहते हैं क्या है कि लिदी लोट में रहते हैं क्या है उप अध्यकारी है वह जिला उजाजपा का उप अध्यक्ष है आच्छा है हमारे बीच में हेला वालमी की यूद ब्रिगेट के अध्यच बड़े भाई सी प्रेम प्रकास आदस बभलू भाई है मैं चाहूंगा कि आप भी एक आसवासन संगठनात्मक रूप से बताने का कश्ट करें आज तेरा तारिक को जिवाधिकारी महोदे को ग्यापन स्द्यम जी के द्वारा दिया गया है और सफाई कर्मचारी के साथ प्रेडन जो का हुई है मारफीट हुई है आनंग सिर्वास्तो जो की वर्तमास में भार्ती जन्ता पार्टी के नेता है ऐसी इस्तिती में सफाई कर्मचारी के साथ न्याय दिलाना मुश्किल है लेकिन हेला बालमी की यूद ब्रिगेड इनको ये स्वासन देना चाहती है कि अभी यूनियन के माध्यम से ग्यापन एक दिया गया है एक दो दिन में अगर कारवाई नहीं होती तो हेला बालमी की यूद ब्रिगेड पूरे उत्तर प्रदेश में इस सफाई कर्मचारी अंदोरन करेगी और पत्र के माध्यम से तमाम सफाई आयोग स्टी स्टी आयोग में यह चीज दिया जाएगा ताकि आनद सिर्वास्तों जैसे डबंग लोगों पर कारवाई हो सके हमारे बीच में कुछ महिला सफाई कर्मी भी है हम इनका भी विचार जानना चाहेंगे कि आप ऐसे लोगों पर किस तरह की कारवाई की मांग करना चाहेंगे परसासन से